तो हाई दोस्तो आपका स्वागत है एक और नई वीडियो में इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं बेस्ट फाइव कैमरा ड्रोन अंडर 10,000 की दोस्तो आपको 10,000 के प्राइस सेग्मेंट में काफी ड्रोन देखने को मिलते हैं पर मैंने इस वीडियो में उन्हीं ड्रोन को एड़ किया है जिनकी बैटरी लाइफ एंड परफॉरमेंस सबसे अच्छी हो अगर आप भी ड्रोन लेना चाहते हैं या फिर ड्रोन लेने की सोच रहे हैं तो इस वीडियो को पूरा देखना इस लिस्ट में सभी ड्रोन में कैमरा लगा हुआ है कैमरा सैंपल्स भी हम इस वीडियो में देखेंगे यह सभी ड्रोन आपको Flipkart and Amazon पर मिल जाएंगे से काफी जानी जाती है और हम बात करने जा रहे हैं सीमा एकस फाइव 6-axis gyro sensor, 360-degree flip, 3-speed mode मिलते हैं. बाकी दोस्तों, इस drone में 3.7-volt 500mAh की battery मिलती है, जो कि आपको एक charge में 8-10 minute का flight time प्रोवाइड करती है, and charging time 20-25 minutes है. दोस्तों, अगर आपको ज़्यादा flight time चाहिए, तो आपको extra battery easily मिल जाएगी, and guys, इस drone की एक और अच्छी बात है कि इसकी repairing parts आपको online बड़ी असानी से मिल जाते हैं, and अगर future में drone में कुछ खराबी होती है, तो आप उसको ठीक कर सकते हैं. दोस्तों, इस drone में आपको one key take off, headless mode, barometer height set जैसे जरूरी feature नहीं मिलते, तो drone को उड़ाते time आपको बार-बार drone की height adjust करने पड़ती हैं. दोस्तों, इस drone का remote सबसे advance है, हमारे list में इसी drone का सबसे कमाल का remote है, क्योंकि इसमें एक छोटी सी LCD screen लगी हुई है, जो की drone का fly data आपको remote पे दिखाती है, जैसे की signal strength and battery life. इस remote से आप drone को 100-500 meter तक control कर सकते हो, ये drone आपको Amazon पे around 4300 में मिलेगा, इस drone में मैं camera को 2 star and performance को 3 star दूँगा. तो नमबर 4 पे है foldable drone S. जैसा कि आप इसके नाम से समझ गए होंगे, ये एक folding drone है, दोस्तो foldable drone को आप easily carry कर सकते हो, और foldable drone होने के बाद भी इस drone की build काफी solid है, दोस्तो इस drone में आपको camera मिलता है, जो की adjustable है, इसको आप अपने हाथ से उपर या नीचे point कर सकते हैं, दोस्तो इस drone में आपको headless mode, one key take off and landing, gyro stabilization, one key return, three speed switching, 360 degree flip, and emergency stop, जैसे feature के dedicated button मिलते हैं remote पर ही, मतलब आप इन feature को without mobile phone access कर सकते हैं, दोस्तो इस drone में आपको 1000 mAh की battery मिलती है, जो की आपको 10 minute का flight time प्रोवाइड करती है, और इसकी battery आप किसी भी mobile charger से 30-40 minute में चार्ज कर सकते हैं, दोस्तो आपको अपने mobile पे FYD, FPV app install करना है, उसके बाद आप drone camera की live footage अपने mobile पे देख पाओगे, एंड आपको mobile phone remote के नीचे attach करना होता है, जिससे drone उडाना काफी easy रहता है, ड्रोन के remote पे दो antenna लगे हुए हैं, जो की आपको 200-300 feet की control range देते हैं, एंड ये 15-20 meter की height तक जा सकता है, दोस्तो मैं कभी भी recommend नहीं करता कि आप drone को 10 meter से उपर लेकर जाएं, गाइज इस drone को आप Amazon से 5,500 rupees में buy कर सकते हैं, अब बात कर लेते हैं rating की, तो camera को 3 star and performance को 4 star मिलते हैं, दोस्तो नमबर 3 पे है Puneer drone, गाइज ये भी एक foldable drone है, और इस drone में 2 camera लगे हुए हैं, एक तो front facing camera है, जो की manually adjustable है, दूसरा downward positioning camera है, जो की flight में अपने नीचे की footage शो करता है, दोस्तो front camera 8 megapixel का है, जो की आपको 720p footage प्रोवाइड करता है, and downward positioning camera 2 megapixel का है, जो की 4 ATP video प्रोवाइड करता है, दोस्तो ड्रोन की build quality भहत ही बढ़िया है, और ये drone unfold करने पर काफी बढ़ा लगता है, दोस्तो ये drone अपने साथ कुछ unique feature लेकर आता है, जैसे optical flow, इसमें drone नीचे वाला camera यूज करता है, एक ही जगा पर उड़ने के लिए, follow me, इस feature में drone subject को follow करता है, hand gesture selfie, dual camera, one key return, headless mode, 360 degree flip, जैसे feature मिलते हैं, मुझे लगता है कि इस price segment में आपको, किसी भी और drone में इतने feature नहीं मिलते, दोस्तो, drone में 1200 mAh की battery लगी हुई है, जो की आपको 10 minute का flight time easily provide करेगी, दोस्तो, इस drone में आपको 4 arms पर LEDs मिलती है, and दो front facing LEDs भी लगी हुई है, दोस्तो, इस drone में 3 speed modes है, 30%, 60% and 100% speed, तो अगर आप video shoot करना चाहते हैं, तो आप drone को सबसे low speed पर रखना, यानि की 30%, इससे video जादा stable आएगी, अब बात कर लेते हैं drone के remote की, तो जैसा की आप देख सकते हैं, remote का size काफी छोटा है, and इसलिए आप इसको easily carry कर सकते हैं, remote में 3 AA battery लगती है, जो की 6-8 महिने चल जाती है, आप अपने phone को remote के उपर clip में attach कर सकते हैं, आपको अपने phone पे H1 app डाउनलोड करना है, and आपको live footage आपके phone पे receive होगी, and दोस्तों, आप drone को पूरी तरीके से phone से भी control कर सकते हैं, guys, ये drone भी आपको Amazon से around 5500 में मिल जाएगा, दोस्तों, इसके camera and performance को मैं 4-4 star दे रहा हूँ, तो आगे बढ़ते हैं, नमबर दो drone पे यहाँ पे आता है, Heston 720P drone, दोस्तों, ये एक folding drone है, and ये drone काफी बढ़िया plastic से बना है, दोस्तों, इस drone के propeller भी बढ़िया quality के है, and Electrobotic Company ने इस drone को काफी solid बनाया है, दोस्तों, ये drone चार colors में आता है, white, yellow, red and black, दोस्तों, ड्रोन में आपको 3-speed mode, gesture selfie, altitude hold, optical flow, headless mode, 6-axis gyro मिलता है, and दोस्तों, इस drone में 2 cameras है, इन दूनों में से आप only front camera से record कर सकते हैं, जो दूसरा downward positioning camera है, only optical flow के लिए है, guys, front camera adjustable है, and ये camera 2 megapixel का है, जो कि आपको 720p footage प्रोवाइट करता है, दोस्तों, camera quality अच्छी है, पर camera में lag बहुत जादा है, दोस्तों, ड्रोन की price के हिसाब से camera और भी अच्छा होना चाहिए था, and guys, ड्रोन में 1600 mAh की high capacity battery लगी हुई है, जो कि आपको 12-15 minute का flight time देती है, दोस्तों, आपको अपने phone पे go sky app डाउनलोड करना है, ड्रोन से connect करने के लिए, दोस्तों, ड्रोन में 6 LEDs लगी हुई है, चार तो arms पर, and दो camera के उपर, जो कि इसके look को और भी attractive बनाती है, और इस ड्रोन में आपको only 2 extra propeller मिलते हैं, अभी तक जितने भी ड्रोन की बात की है, उनमें आपको 4 extra propeller देखने को मिलते हैं, दोस्तों, ड्रोन की build quality बहुत अच्छी है, and premium है, तो आप इस ड्रोन को purchase कर सकते हैं, इसकी MRP price 10,999 है, पर ये आपको सस्ता मिल जाएगा, इसका price 7,300 है Amazon पर, रेटिंग की बात करें, तो camera को 3.5 star, and performance को 4.5 star मिलते हैं, अगर आपने वीडियो यहां तक देख ली है, तो प्लीज, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा, और drone reviews के लिए, फाइनली, नमबर वन पे है, DJI Telo, दोस्तों, ये drone Rise, and DJI Company ने बनाया है, इस drone में, Intel का चिपसेट लगा हुआ है, drone की functioning के लिए, दोस्तों, इस drone की flight, super super smooth है, क्योंकि, इसमें VPS, यानि, vision positioning system, लगा हुआ है, VPS, drone को एक ही position, and height पे hold रखता है, दोस्तों, drone की feature की बात करें, तो आपको, दोस्तों, drone में 5MP का camera लगा हुआ है, जो की, HD photos क्लिक करता है, ये drone 720p में, वीडियो record कर सकता है, और इसके camera में, electronic image stabilization, EIS मिलती है, जो की, वीडियो को, super smooth बनाती है, guys, drone में, 1100 mAh की battery लगी हुई है, जो की आपको, 13 minute का flight time प्रोवाइट करती है, जो की, 50 minute में, charge हो जाती है, दोस्तों, ये drone उडाने में, काफी easy है, और इसको, कोई भी उडा सकता है, दोस्तों, drone में आपको, special flight mode मिलते हैं, जिससे, आप अच्छी video footage, shoot कर सकते हैं, दोस्तों, drone के box में, आपको, drone, charging cable, 4 extra propeller, propeller removal tool, and instruction manual, मिलती है, जी हाँ, इस drone के box में, आपको, कोई remote नहीं मिलता, आप drone को, DJI Telo app से, control कर सकते हैं, जैसा कि, ये wifi से connect होता है, तो, इसकी control range, भी काफी कम होती है, around 100 feet, दोस्तों, इस drone को, आप Amazon से, around 10,000 में, purchase कर सकते हैं, इसके camera को, 4.5 star, and performance को, 5 star मिलते हैं, दोस्तों, इस वीडियो में, इतना ही, मैंने इन सभी drone का, link description में, दे दिया है, आप वहाँ से, buy कर सकते हैं, दोस्तों, वीडियो को, लाज तक देखने के लिए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं, अगली वीडियो में, thank you,